तो पार्ट 28 की शुरुआत वहीं से होती है जहां पिछला पार्ट खत्म हुआ था।
था।
यूनसोंग ह्यूनवू को लीगल टीम के डायरेक्टर की पोजीशन से हटा देता है और रीजन दिया था कि उसने कुछ गलत काम किया है।
जिसके
इसके बारे में इन्वेस्टिगेशन करने के लिए एक कमेटी बनाई जाएगी। अब इस बात को यूनसोंग ने कंपनी के फोरम में पब्लिश कर दिया था, जिस वजह से अब सभी लोग ह्यूनवू के बारे में गॉसिप कर रहे थे। और अभी के लिए ह्यूनवू को स्मोकिंग एरिया के पास वाले रूम में काम करने के लिए दिया जाता है। तो ह्यूनवू अपना डेस्क साफ कर रहा था, तभी यूनसोंग वहाँ पे आ जाता है और कहता है कि तुम जरूर काफी शॉक्ड हुए होगे, पर जल्दी ही तुम्हारे लिए एक कमेटी बिठाई जाएगी। वो कहता है कि मुझे लगा ही था कि ऐसा कुछ होने वाला है, पर मेरे खिलाफ क्या तुम्हारे पास कोई भी प्रूफ है? यूनसोंग कहता है कि वो कुछ दिन में तुम्हें पता चली जाएगा। और वैसे योंगदुरी की हवा काफी फ्रेश थी, जिसमें ह्यूनवू थोड़ा शॉक्ड होता है। यूनसोंग कहता है कि क्या हेइन ने तुम्हें बताया नहीं कि मैं कल उससे मिलने गया था, मुझे बिलीव नहीं हो रहा था कि तुम उसे अपने गाँव ले गए हो। अभी इसमें ह्यूनवू थोड़ा शॉक्ड हुआ था, पर कहता है कि कल मैं बहुत ज्यादा बिजी था। Then बताता है कि उस ब्रोकर को अरेस्ट कर लिया गया है, तुम्हें उस बारे में पता नहीं है ना? यूनसोंग कहता है कि कहना क्या चाहते हो? ह्यूनवू कहता है कि वो अभी थोड़े नखरे दिखा रहा है, पर सच्चाई कैसे उगलवानी है वो मुझे अच्छे से आता है। यूनसोंग कहता है कि फिर ऑल the best, चलो वही करते हैं जिसमें हम दोनों बेस्ट हैं। ये बोलकर चला जाता है। इधर सियोली ने बटलर ग्रेस को बात करने के लिए बुलाया था, जहाँ सियोली ग्रेस को एक ऑफर देती है कि अगर उसने चेयरमैन को ढूंढ लिया कि वो अभी कहाँ पे है तो सियोली उसे क्वींस डिपार्टमेंटल स्टोर की सीईओ बना देगी। जो सुन बटलर अपनी टीम के साथ लग जाती है काम पर और कोरिया के हर हॉस्पिटल में पूछताछ करने लग जाती है, क्योंकि बटलर के बहुत बड़े बड़े लोगों के साथ कॉन्टैक्ट थे। इसमें से कई लोगों के बहुत बड़े बड़े हॉस्पिटल भी थे, इसीलिए वो उन हाई क्लास हॉस्पिटल्स को शॉर्टलिस्ट करती है और खुद भी चेयरमैन को ढूंढने में लग जाती है। इधर बोमजा आंटी का डिटेक्टिव भी काम पे लगा हुआ था, जो बोमजा को बताता है
कि यूनसोंग ने चेयरमैन को कहीं और शिफ्ट कर दिया है।
सुन बोमजा आंटी को तो बहुत ही ज्यादा गुस्सा आता है और वो अभी कभी सियोल के लिए निकलने वाली होती है। तभी मिस्टर सॉन्ग अपने घर से बाहर निकलते हैं तो वो इन्हें देखकर कहते हैं कि तुम तो वही मेरी मॉम की बेटी हो ना। बोमजा कहती है कि वो तो उन्होंने मुझे ट्रिक किया था। Then वो उन्हें उनका रुमाल लौटा देती है जो मिस्टर सॉन्ग की मॉम ने उन्हें उस रात दिया था। मिस्टर सॉन्ग पूछते हैं कि मेरी मॉम ने तुम्हें अपना रुमाल क्यों दिया होगा। अब बोमजा उन्हें बताती तो नहीं कि वो रो रही थी, पर वो समझ जाते हैं। मिस्टर सॉन्ग कहते हैं कि जो सबसे बड़े बेवकूफ होते हैं वो लोग ऐसे रोते हैं, जो बीच वाले लोग होते हैं वो लोग गम को सहन कर लेते हैं, और जो लोग सबसे बुद्धिमान होते हैं वो लोग ऐसे सिचुएशन में मीट खाते हैं। इसलिए अगर कभी रोने का मन करे तो जाकर मीट खा लेना। ये बोलकर वो चले जाते हैं। पर बोमजा कहते कि क्या ही अजीब लोग हैं यहाँ के। इधर हीरो के डैड मिस्टर बेग जो कि विलेज हेड थे, लेकिन क्वींस ग्रुप के बर्बादी की खबर सुनने के बाद गांव वालों ने इनके ओपोनेंट को विलेज का हेड बना दिया है, जिस वजह से वो तो अब गांव में एप्पल्स की खेती शुरू करवा रहा था। इवन वो तो नाशपाती का नामो निशान मिटाने पे तुला हुआ था, इसलिए हिनुवू के डैड को काफी बुरा लगता है। इधर सुचोल दहाई को कांटेक्ट करने की बहुत कोशिश करता है, पर दहाई ने तो अपने सारे कोरियन अकाउंट्स बंद कर दिए थे, इसीलिए सुचोल बहुत ज्यादा दुखी होता है। तभी ह्युनते का बेटा होयोल जो गेम खेल रहा था उसे देखकर सुचोल को याद आता है कि ये गेम तो दहाई भी बहुत खेलती थी। इवन सुचोल ने बहुत बार उसके साथ ये गेम खेला भी था, इससे वो अपने फोन पर वो गेम लॉग इन करता है। इसके फ्रेंड लिस्ट में अभी भी दहाई थी, इस पर वो देखता है कि दहाई तो दो घंटे पहले ऑनलाइन थी। ये देखकर सुचल तो बहुत ज्यादा खुश होता है। इधर बटलर ग्रेस बड़े बड़े घरों में चुगलियां भी करा करती थी, काफी इन्फॉर्मेशन भी देती थी किसी के वाइफ के अफेयर्स या फिर किसी के हस्बैंड के अफेयर्स के बारे में। कभी कभार तो वो उनसे पैसे ऐंठने के लिए बड़े लोगों के रिश्ते भी तुड़वाती थी। तो वो अभी वैसा ही कुछ काम कर रही थी। लेकिन यहाँ पे हिनवो और यांग पहुंच जाते हैं जो उसे बात करने के लिए बुलाते हैं, जहाँ ये दोनों बटलर का भांडा फोड़ देते हैं, क्योंकि बटलर ने अभी तक जितने भी लोगों को चीट किया था, झूठ बोलकर कई शादी करवाई थी, झूठ बोलकर कई सारी शादियां तुड़वाई थी, वो सारा प्रूफ यांग ने इकट्ठा कर लिया था। तो वो उसे धमकी देता है सियोली और यूनसोंग के बारे में सब कुछ बताने के लिए, वरना बटलर ने जितने सारे पैसे लूटे हैं लोगों को झूठ बोलकर, तो ये लोग उन सबको सारी सच्चाई बता देंगे। तभी यहाँ पर बोमजा आंटी भी पहुंच जाती है, जो खींचकर बटलर के सर पे अपना बैग दे मारती है और उसे धमकी देती है कि हमारा साथ देने में ही तुम्हारी भलाई है, वरना तुम जानती हो कि मैं तुम्हारे साथ क्या कर सकती हूँ। तो बटलर इनका साथ देने के लिए मान जाती है। सबसे पहले बोमजा आंटी से चेयरमैन के बारे में पूछते हैं तो ये बताती है कि यूनसोंग के अलावा इसके बारे में और किसी को नहीं पता, इसीलिए तो सियोली ने मुझे उन्हें ढूंढने का काम दिया है। पर डोंट वरी, मेरी टीम लगी हुई है उन्हें ढूंढने में, और अगर हम सब मिलकर ढूंढेंगे तो और जल्दी मिल जाएंगे। सब लोग ढूंढने के लिए हॉस्पिटल एंड मेडिकल सेंटर्स बांट लेते हैं। इधर है इनकी मॉम कॉफी पीने के लिए एक शॉप में आती है। अब उन्होंने कॉफी ऑर्डर तो कर दी थी, पर पे करने के लिए जब वो अपना कार्ड देती है तब उनका कार्ड एक्सेप्ट नहीं होता, क्योंकि उनके सारे कार्ड्स तो ब्लॉक कर दिए गए थे। बट लकीली यहाँ पर हिनवो की मॉम पहुंच जाती है, जो अपने वर्कर्स के लिए कॉफी लेने आई थी। तो वो है इनके मॉम की कॉफी का भी बिल दे देती है, लेकिन कॉफी वो उन्हें फ्री में नहीं देती। इसके बदले वो उन्हें अपने खेत में काम पे लगा देती है, जहाँ उन्हें नाशपाती तोड़नी थी। अब नाशपातियों को तोड़ने का भी एक तरीका था, जिसे सीखने में इन्हें बहुत मेहनत करनी पड़ती है। इधर हेन की सेक्रेटरी उसे मिलने आती है, जिससे हेन को पता चल जाता है कि हिनवू को कोई गलत काम करने के इल्जाम में उसकी पोजीशन से हटा दिया गया है। जो सुनकर हेन समझ जाती है कि ये यूनसोंग का काम है, इसीलिए हेन यूनसोंग को कॉल करती है, उसे कहती है कि उसने क्या गलत काम किया। ऑडिट टीम को भी उसके खिलाफ कुछ नहीं मिला था। यूनसोंग कहता है कि उसने एक लॉ फर्म से घूस लिया था या पैसों का घोटाला किया होगा या फिर किसी राइवल कंपनी को हमारे वीआईपी कस्टमर्स का लिस्ट दिया होगा। इनमें से कुछ भी हो सकता है। बस मैं सोच रहा हूँ कि उसके लिए कौन सा रीजन सही होगा, पर जो भी हो हिनवू के नाम पे कोई ना कोई केस तो जरूर बनेगा। हेन समझ जाती है कि यूनसोंग जानबूझकर हिनवू को फंसा रहा है और वो ऐसा कर भी सकता है क्योंकि उसके पास पावर है। इधर हिनवू घर पहुंच जाता है तो मिसोन उसे बताई देती कि कल रात यूनसोंग आया था। हिनवू कहता है कि मैं जानता हूँ। मिसोन कहती कि वो आखिर क्यों आया होगा, हेन से उसने क्या बात की होगी, कहीं उन दोनों में कुछ चल तो नहीं रहा। हिनवू कहता है क्या बकवास कर रही हो, उन दोनों के बीच वैसा कुछ भी नहीं है, हो भी नहीं सकता। मिसोन समझ जाती कि हिनवू जेलस था। इधर पूरा दिन नाशपाती तोड़ते हुए हेन की मॉम की हालत खराब हो जाती है और हिनवू की मॉम काम करने की उन्हें पैसे भी देती है और उसमें से कॉफी का पैसा काट कर अब पूरा दिन इतना काम करने की वजह से वो रात को तो पेट भर के खाना खाती है। सब लोग तो उन्हें इस तरह खाना खाता हुआ देखकर हैरान रह गए थे और खाना खाकर वो जल्दी सो भी जाती है। इससे हेन के डैड हैरान थे क्योंकि उन्हें बिना स्लीपिंग पिल्स के नींद नहीं आती थी। इधर हिनवू फिर से हेन को मैसेज करता है कि क्या तुम सो गई, पर हेन उसे कोई रिप्लाई नहीं दे रही थी, इसलिए हिनवू उसे बुलाने आ जाता है, उसे बात करने के लिए बाहर ले आता है। पर वो हेन से कैसे पूछे समझ नहीं आ रहा था। हेन कहती कि क्या बात है बोलो, तो हिनवू से पूछ लेता कि क्या यूनसोंग यहाँ पे आया था। हेन कहती क्या तुम्हें इस बारे में सुचोल ने बताया। हिनवू कहता है वो इम्पोर्टेंट नहीं है, उसने तुमसे क्या कहा। हेन कहती कि उसने बस पूछा कि मैं यहाँ क्या कर रही हूँ। जिसे हिनवू कहता है कि उसे क्यों जानना है। देन पूछता है और क्या कहा। हेन कहती कि उसने मुझे काम में वापस चलने के लिए कहा और घर वापस लौटने के लिए बोला। हिनवू कहता है कि अगर तुम घर वापस चली गई तो क्या वो घर से चला जाएगा। हेन कहती है पता नहीं, हमारे बीच ऐसी कोई बात नहीं हुई। हिनवू कहता है फिर क्या वो तुम्हारे साथ रहना चाहता है, तुम दोनों तो साथ भी नहीं हो, फिर कैसे रह सकती हो। हेन कहती है कि हम दोनों भी तो साथ नहीं है, फिर भी एक ही घर में रहते हैं ना। हिनवू कहता है कि हमारी बात अलग है, हम दोनों शादीशुदा हैं। हेन कहती पर अभी नहीं है ना, तुमने अब तक मेरी बहुत हेल्प की, इसीलिए अब और मेरे लिए कुछ करने की जरूरत नहीं है। मुझे पता चला कि यूनसोंग ने तुम्हें लीगल टीम से हटा दिया। हिनवू कहता है कि कुछ भी नहीं होगा, हेइन कहती है कि ऐसे कुछ भी नहीं होगा, वो तुम्हें किसी भी केस में फंसा सकता है, पता नहीं किस पेपर पे तुम्हारी नकली साइन करवा ले, इसलिए वो तुम्हारे साथ कुछ भी कर सकता है। ह्यूनवू कहता है तुम्हें मेरे बारे में चिंता करने की जरूरत नहीं है। हेइन कहती है फिर मेरे बारे में भी चिंता करने की तुम्हें जरूरत नहीं है, मैं अपने अपने प्रॉब्लम खुद सॉल्व कर लूंगी और बेकार में ही मेरी वजह से तुम्हें इतने सारे परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है जो मुझे अच्छा नहीं लग रहा है। ह्यूनवू कहता है कि मैं ये सब तुम्हारे लिए ही तो कर रहा हूँ। इस पे हेइन उसे कह देती है कि मेरे लिए अब से कुछ भी करने की जरूरत नहीं है, मैं अपने प्रॉब्लम्स का सोल्यूशन खुद ही ढूंढ लूंगी। ये बोलकर वो अंदर चली जाती है। पर ये सुन ह्यूनवू बहुत दुखी होता है। अगले दिन सुबह ह्यूनवू की मॉम हेइन को बुलाने आ ही रही थी, तभी वो रूम के अंदर से उसकी बात सुन लेती है जब वो डॉक्टर से अपने ट्यूमर के बारे में बात कर रही थी। जो सुन ह्यूनवू की मॉम ह्यूनवू के पास आती है और उसे हेइन के बारे में सब कुछ सच बताने के लिए कहती है। ह्यूनवू अपनी माँ से कभी कोई बात नहीं छुपाता, इसीलिए वो अपनी मॉम को सब कुछ सच बता देता है। हेइन के पास ज्यादा टाइम नहीं है। जो सुन मॉम भी बहुत ज्यादा दुखी होती है। तो ह्यूनवू ने हेइन का अच्छे से ख्याल रखने के लिए कहता है। ह्यूनवू की मॉम तो दोनों के बारे में सोचकर ही बहुत ज्यादा दुखी होती है, इसीलिए वो हेइन की और ज्यादा केयर करने लग जाती है। इधर सुचोल दहाई के ऑनलाइन आने का वेट कर रहा था। ऑनलाइन आते ही वो उसे गेम में मैसेज करता है। दहाई को लग रहा था कि वो उसे गाली वगैरह देगा, पर सुचोल उसे गोनू का वैक्सीनेशन रिकॉर्ड भेजता है और बताता है कि चाहे तुम जहाँ भी हो पर याद से गोनू का एमएमआर वैक्सीन का सेकंड डोज और चिकन पॉक्स वैक्सीन लगवा देना और वैक्सीनेशन कराते वक्त जरूर से बेबी शार्क का गाना गाना। इससे दहा याद करती जब गोनू को उसका पहला डोज लगाया था तो वो बहुत रो रहा था, जो देखकर सुचोल ने उसके लिए बेबी शार्क गाना गाया था, जिससे गोनू चुप हो गया था।
गाना।
पर सुचोल तो गोनू को रोता हुआ देखकर ही रो पड़ा था, क्योंकि वो खुद बहुत ही ज्यादा सेंसिटिव था। सुचोल के बारे में सोचकर दहाई को रोना आ जाता है, इसलिए वो ऑफलाइन चली जाती है, जो देखकर सुचोल भी बहुत दुखी होता है।
इसीलिए
इधर हेइन सियोल जाने के लिए निकल रही थी, सामने उसकी मॉम उसे रोककर पूछती है कि आखिर सब लोग सियोल क्यों जा रहे हैं, पहले बोमजा और तुम भी सियोल जा रही हो।
थी। और
वैसे सुचोल ने मुझे बताया कि यूनसोंग तुमसे मिलने आया था, आखिर तुम दोनों मिलकर क्या छुपा रहे हो, या कहीं तुमने ही तो यूनसोंग के साथ मिलकर हम सबको निकालने का प्लान तो नहीं बनाया था ताकि सुचोल की जगह तुम्हें सब कुछ मिल जाए। ये सब सुनकर हेइन बहुत हर्ट होती है। तभी वहाँ पर ह्यूनवू की मॉम पहुंच जाती है, तो वो हेइन को अपनी गाड़ी से बस स्टॉप छोड़ने जाती है। ह्यूनवू की मॉम तो अभी भी हेइन के बारे में सोचकर बहुत ज्यादा सैड थी। हेइन उन्हें ये सब कुछ के लिए thank you कहती है। इधर बटलर पता लगा ली थी कि चेयरमैन कहाँ पे है, तो बोमजा उसे लेकर वहाँ के लिए निकल जाती है। इधर हेइन ह्यूनवू को प्रोटेक्ट करने के लिए क्वींस ग्रुप में वापस आ जाती है।
तो
उसके बारे में फिर से गॉसिप शुरू हो जाती है, पर ह्यूनवू को पता नहीं था। लेकिन हेइन के सेक्रेटरी से उसे हेइन के यहाँ आने के बारे में पता चल जाता है, तो वो हेइन को ढूंढने के लिए निकल पड़ता है। इधर हेइन प्रेस कॉन्फ्रेंस में जाने के लिए तैयार हो जाती है। यूनसोंग उसे welcome back कहता है। इस पे हेइन उसे कहती है कि मैं यहाँ तुम्हारी धमकियों से डर कर नहीं आई हूँ, मुझे पता है कि जो चीज हमारी है वो तुम हमें कभी नहीं लौटाओगे, इसीलिए क्यों ना मैं इसे शेयर कर लूँ, इसीलिए अपनी बात पे टिके रहना। ये कहकर दोनों प्रेस कॉन्फ्रेंस के लिए निकल जाते हैं। अभी ह्यूनवू दौड़ते हुए बाहर आता है, लेकिन वो लोग चले गए थे। ह्यूनवू भी कुछ ही देर में वहाँ पे पहुंच जाता है, हेइन को ढूंढने लगता है। हेइन मिलती तो उससे पूछता है कि तुम यहाँ क्या कर रही हो। हेइन कहती है मैंने बताया था ना कि मैं अपने प्रॉब्लम का सोल्यूशन खुद ढूंढूंगी, क्योंकि मुझे जल्दी काम खत्म करना पसंद है। तभी यूनसोंग आता है उसे कहता है कि हमें देर हो रही है, इसीलिए उसे लेकर चला जाता है। ह्यूनवू तो उसे देखता ही रह जाता है। इधर बटलर बोमजा के साथ उस हॉस्पिटल में पहुंच गई थी। सियोली बटलर को कॉल करती है, पर बटलर उसे झूठ बोल देती है अभी तक हमें चेयरमैन नहीं मिले, शायद वो किसी रूरल एरिया में होंगे। ये बोलकर वो लोग अंदर चले जाते हैं। लेकिन हम देखते हैं कि सियोली भी अपने बॉडीगार्ड के साथ इस हॉस्पिटल में पहुंच गई थी और इधर चेयरमैन को होश भी आ गया था। इधर प्रेस कॉन्फ्रेंस में जाने से पहले यूनसोंग हेइन को सब कुछ बताता है कि उसे क्या सब बोलना है, इसमें से कि इन दोनों का वेडिंग अनाउंसमेंट भी होने वाला था। यूनसोंग का सेक्रेटरी बताता है कि सामने टेलीप्रॉम्प्टर भी होगा, इसीलिए आप दोनों को वही देखकर बोलना है। यूनसोंग बताता है कि मैं आखिर में हमारी वेडिंग अनाउंस करूंगा, जो सुन हेन स्माइल करती है। इसके बाद दोनों पहुँच जाते हैं प्रेस कॉन्फ्रेंस में, जहाँ यूनसोंग अपनी बात शुरू करता है कि मैं क्वींस ग्रुप का सेकंड लार्जेस्ट शेयर होल्डर हूँ, इसीलिए हमारे पुराने चेयरमैन के बीमार होने के बाद मुझे चेयरमैन बनाया गया, क्योंकि मुझे काफी सारे बड़े बड़े कंपनीज को मैनेज करने का एक्सपीरियंस है। पब्लिक ने मेरे बारे में बहुत सारे रूमर्स फैलाए होंगे, जैसे मैंने पुराने चेयरमैन को धोखा दिया, उनकी फैमिली को धोखे से उनके घर से ही निकाल दिया, उनकी जगह छीन ली, ये सब बकवास है। असल में हमारे पुराने चेयरमैन यही चाहते थे, इसीलिए मेरी इस बात को प्रूव करने के लिए मैं अपनी दोस्त मिस हेन को, जो कि हमारे पिछले चेयरमैन की एक लौती पोती है, इन्हें फिर से क्वींस डिपार्टमेंटल स्टोर का सीईओ अनाउंस करता हूँ। तो वो हेन को कुछ बोलने के लिए कहता है। हेन कहती कि जैसा चेयरमैन यूनसोंग ने कहा, हम लोग अच्छे दोस्त रह चुके हैं। उसे टेलीप्रॉम्प्टर के अकॉर्डिंग बोलना था कि मैं और यूनसोंग मिलकर कंपनी को आगे बढ़ाएंगे, पर हेन कह देती कि यूनसोंग ने मुझे धमकी दी थी। जो सुन सबके साथ ह्यूनवू भी शॉक्ड होता है। हेन बताते कि यूनसोंग ने मुझे धमकी दी कि अगर मैंने इनकी बात नहीं मानी तो ये मेरे हस्बैंड मिस्टर ह्यूनवू को झूठे केस में जेल भिजवा देंगे। प्रूफ के तौर पर मेरे पास इस बात की रिकॉर्डिंग है। जो सुन यूनसोंग शॉक्ड रह जाता है तो माइक पे हाथ रखकर उसे कहता है कि क्या बोल रही हो तुम। पर हेन आगे बताती कि मैं अपने डिपार्टमेंटल स्टोर की सीईओ की जगह नहीं ले सकती, क्योंकि डॉक्टर ने मुझे बताया कि मेरे पास ज्यादा टाइम नहीं बचा है जीने के लिए। जो सुन सब लोग शॉक्ड हो जाते हैं, सारे मीडिया वाले इस बात का ब्रेकिंग न्यूज बनाने लग जाते हैं। ये बोलकर हेन ह्यूनवू की ओर देखने लग जाती है। ह्यूनवू भी समझ जाता है कि हेन ने ये सब उसे बचाने के लिए ही किया है, इसीलिए वो बहुत ज्यादा इमोशनल होता है। और इसी के साथ एपिसोड का एंड यहीं पर होता है। पर एपिलॉग में हमें चार साल पहले का सीन दिखाया जाता है, जब हेन के सीनियर उन सबको ड्रिंक के लिए ले गए थे। सब लोग ड्रिंक कर रहे थे, हेन का बॉस उसे भी ड्रिंक करने के लिए कहता है, बल्कि फोर्स करता है उसके साथ लव शॉट ड्रिंक करने के लिए। तो वो उस बुड्ढे का सर पकड़ के दीवार के पास ले आता है और उसे कहता है कि मैं सहीन की जगह पे मैं आपके साथ लव शॉट ड्रिंक करूंगा। ये बोलकर वो उस बुड्ढे के साथ हाथों में हाथ फंसा कर ड्रिंक करता है, जो तक लड़कियां तो कुछ ज्यादा ही उस पर मरे जा रही थी। इससे हेन को बहुत जेलसी होती है, इसीलिए वो तो बाहर चली आती नहीं, ह्यूनवू से बात ही नहीं कर रही थी। ह्यूनवू से मनाने लग जाता है, कहता है कि क्या हो गया, क्या मेरी वजह से तुम्हें अनकंफर्टेबल लगा? हेन कहती हाँ बहुत ज्यादा। ह्यूनवू कहने जाता है कि मैं तो बस। हेन मुड़कर कहती है कि तुम बहुत ज्यादा क्यूट लग रहे थे। ह्यूनवू शॉकिंगली पूछता है कि क्या मतलब? हेन कहती है कि जब तुम ड्रिंक करते हो तो बहुत ज्यादा क्यूट बन जाते हो, पर फिर भी तुमने ड्रिंक किया इसलिए दूसरी लड़कियों को तुम बहुत क्यूट लग रहे थे। तो तुम्हारी हिम्मत कैसी हुई दूसरी लड़कियों के सामने ड्रिंक करने की? भूलना मत, जब तुम ड्रंक होते हो तब दूसरी लड़कियों का दिल धड़कने लगता है, इससे लड़कियां तुम पे फिदा हो जाती है, इसीलिए कभी भी दूसरी लड़कियों के सामने ड्रिंक मत करना। वो स्माइल करते हुए कहता है कि ठीक है, मैं दूसरों के सामने कभी नहीं पीऊंगा। जो सुन हेन बहुत खुश हो गई थी। अब प्रेजेंट टाइम में जब हेन ने उसे कहा था कि मेरी फिक्र करना छोड़ दो, मैं अपनी प्रॉब्लम्स को खुद सॉल्व कर लूंगी, ये कहकर जब वो चली गई थी, वो अपने भाई के साथ ड्रिंक करने पहुंच गया था, जहाँ वो अपने भाई को यही वाली कहानी बताता है। जब हेन ने उसे बताया था कि मैं जब ड्रंक होता हूँ तब बहुत ज्यादा क्यूट लगता हूँ, तो कहता है कि तुझे चढ़ गई है, चल घर वापस चल। वो अपने भाई से पूछता है कि क्या तुम्हें लगता है कि वो अभी भी मेरे बारे में ऐसा ही सोचती होगी? अगर मैं अभी उसके सामने ड्रिंक करके गया और अपनी क्यूट वाली एक्टिंग की तो क्या उसकी हार्ट बीट फास्ट होगी? ह्युनते कहता है कि अगर ऐसा कुछ होता तो वो तुझे डिवोर्स नहीं देती। वो उसे कहता है कि पर मैं जब भी उसे देखता हूँ तो मेरा दिल जोरों से क्यों धड़कता है, उसे देखकर मैं बहुत ज्यादा खुश होता हूँ। वो जब सामने नहीं होती तो मैं उसे बहुत ज्यादा मिस करता हूँ और मुझे इस बात का डर बहुत सताती है कि मैं उसे दोबारा कभी देख नहीं पाऊंगा, पर वो नहीं चाहती कि मैं उसके लिए कुछ भी करूँ, इससे उसे अनकंफर्टेबल फील होता है। ह्युनते कहता है फिर तो शायद वो तुझे पसंद नहीं करती होगी। वो कहता है कि फिर क्यों उसने मेरी चोट पर मलहम लगाया, बैंडेड लगाया। उसने ह्युनते पूछता है कि क्या सच में उसने ऐसा किया, तो क्या वो तुझे पसंद करती है, जाके तू उससे पूछ लेना। तो ह्यूनवू घर वापस आते हुए पत्तों को तोड़कर मुझे पसंद करती है, पसंद नहीं करती है कर रहा था, पर हर बार आखिरी पत्ते में पसंद नहीं करती ही आता है। लेकिन वो अपने साथ बहुत सारे पत्तों की टहनियाँ लेकर आया था। एक में पसंद नहीं करती आया तो दूसरा निकाल लेता है। इसी तरह उसके पास पत्तों की आखिरी टहनी बची थी, जिसमें likes me likes me not कहते हुए वो घर के अंदर आ जाता है। इनके रूम के बाहर ही वो पत्तियां तोड़ रहा था। बहुत रात हो चुकी थी, इसीलिए उसे लग रहा था कि हेइन सो चुकी होगी, लेकिन हेइन तो उसके इंतजार में जाग रही थी। तो वो रूम के अंदर से हिनवो को likes me likes me not करता हुआ सुन लेती है, पर इस बार आखिरी पत्ते में लाइक्स मी आता है, जो देख हिनवो तो बड़ा खुश हो जाता है, कहता है कि वो मुझे पसंद करती है। ये बोलते हुए वो तो अपने में ही बहुत ही ज्यादा खुश हो रहा था। और फिर वो कहता है कि मेरे साथ ऐसा नहीं है, मैं तो हेइन से प्यार करता हूँ। ये बोलकर वो बहुत ज्यादा खुश हो रहा था और हेइन ने उसकी ये बात सुन ली थी। फिर हिनवो धीरे से कहता है कि सारंग है ना, यानी आई लव यू हेइन। हेइन जो उसका कन्फेशन सुनकर एक्सप्रेशन लेस रह जाती है और हिनवो की आंखों से पता चल रहा था कि वो उससे कितना प्यार करता है, जो हेइन भी जानती थी। इसीलिए हेइन ने हिनवो को प्रोटेक्ट करने का डिसाइड किया। इसी के साथ ही एपिलॉग भी यहीं पे खत्म हो जाता है। तो अब हेइन ने लाइव आकर इतना सब कुछ कह दिया था, इवन उसने अपने कंडीशन के बारे में भी हिंट दे दिया था। तो क्या वो जो चाहती थी वो होगा, या फिर यूनसोंग फिर से कोई नया चाल चलेगा? देखेंगे हम अगले एपिसोड में। इसके लिए फिर से हमें संडे तक का वेट करना पड़ेगा। बट डोंट वरी, इस बीच मैं एक और ड्रामा एक्सप्लेन करूंगा। तो वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर पहली बार आए तो do subscribe and hit the bell icon. जल्दी ही मिलते हैं अगले पार्ट में, तब तक के लिए take care and bye bye.